Hello friends, welcome to my channel Nirmala fashion world. स्वागत है आप सबका मेरे इस चैनल में। I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, खुश होंगे और मस्त होंगे। तो देखिए, आज एक और इन्फॉर्मेटिव video आप सबके लिए लेकर आ गई हूँ, जिसमें आपको बताऊंगी कि आगे के पल्ले की लंबाई हमें कितनी रखनी है। ये जो गलती है वो अधिकतर जो सीखे हुए हैं वो भी कभी-कभी करते हैं और जो नए सीख रहे हैं बिगनर्स वो भी करते हैं। तो आज आपकी समस्या हमेशा के लिए ख़त्म करने वाली हूँ, आपको बताने वाली हूँ कि हर साइज़ के हिसाब से हमें पल्ले की लंबाई कितनी रखनी है। उससे पहले अगर video आपको अच्छा लग रहा है तो जल्दी से लाइक का बटन दबा दीजिए और मेरे चैनल को फटाफट से जाकर क्लिक करके subscribe कर लीजिए। और आगे मैं आपको video में पूरी जानकारी दूंगी कि किस जो साइज़ के हिसाब से है हमें पल्ले की आगे की जो लंबाई है वो किस हिसाब से कितनी रखनी है। तो इसमें आप जो है एक बार देख लेंगे, इसके बाद आप कभी भी जो है नहीं भूलेंगे और ना ही आप कभी गड़बड़ करेंगे। देखिए, अगर पल्ला बड़ा हो जाएगा तो वो नीचे की तरफ खसकेगा और अगर पल्ला छोटा हो जाएगा तो वो ऊपर की तरफ चढ़ेगा। तो दोनों ही प्रकार में हमारे ब्लाउज़ की फिटिंग एकदम ख़राब हो जाएगी, अगर ज़्यादा कर दिया तो भी, कम कर दिया तो भी। तो बस मेजरमेंट का हमें ध्यान रखना है कि हमें आगे का पल्ला किस साइज़ में किस लंबाई का लेना है, तो यही आज सिखाऊंगी। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो देखिए, जैसे ये मैंने जो ड्राफ्टिंग करके रखी है, इसमें हमें सबसे पहले जो मैंने किस हिसाब से ये पल्ले की जो आगे की लंबाई है वो किस हिसाब से लगाई है दिखाती हूँ। देखिए, जैसे कि इसकी टोटल लंबाई देखिए चौदह है, यानी बैक part की लंबाई जो है चौदह है। अब बैक part की लंबाई तो चौदह है, लेकिन आगे वाले part की लंबाई हमें कितनी लेना है, बहुत लोगों को ये कन्फ्यूज़न होता है। तो आगे की इसकी देखिए मैं लंबाई आपको बता रही हूँ, ये बारह है। अब कई लोग जो है अगर मैंने बारह बता दी और वो किसी और साइज़ का भी ब्लाउज़ काटेंगे तो और उन्हें ध्यान नहीं होगा या इस चीज़ की नॉलेज नहीं होगी, तो वो किसी भी साइज़ में जो है इसकी लंबाई बारह रख लेते हैं, जिसके कारण उनका ब्लाउज़ जो है गड़बड़ हो जाएगा और उसकी फ़िटिंग भी गड़बड़ हो जाएगी। तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको यही बता देती हूँ कि आगे की पल्ले की लंबाई हमें हर साइज़ में जो हमारा साइज़ होता है चेस्ट साइज़, उसके हिसाब से हमें अलग-अलग रखनी होती है। क्योंकि अगर आप छोटे ब्लाउज़ के लिए भी लंबा पल्ला ले लेंगे तो दिक्कत हो जाएगी, और अगर बड़े नाप के लिए भी छोटा पल्ला ले लेंगे या ज़्यादा बड़ा ले लेंगे तो भी दिक्कत होगी। तो बस हमें यही मेजर करना है। देखिए, जैसे कि ये छत्तीस साइज़ का ब्लाउज़ है, छत्तीस साइज़ के ब्लाउज़ में लंबाई अब कितनी लेनी है ये भी देखिए आज समझ लीजिए, ये सभी साइज़ पर अप्लाई होगा। तो देखिए, इसका जो चेस्ट साइज़ आ रहा है वो नौ आ रहा है, छत्तीस का आधा हो गया अठारह। देखिए अठारह इसका हाफ होगा और इसका चेस्ट साइज़ क्योंकि हम ये ब्लाउज़ में लेते हैं तो यहाँ पर हम नौ लेते हैं। नौ इसलिए लेते हैं क्योंकि हम इसका चौथा भाग लेते हैं और उस पर हम निशान लगाते हैं फिटिंग का। अब बस इस नौ में हमें जो तीन है वो प्लस कर देना है। जी हाँ, ये तीन नंबर मैजिकल नंबर है, आप हमेशा अपने दिमाग में इसको याद कर लीजिए कि बस इस नौ नंबर में जो है हमें इस तीन नंबर को प्लस कर देना है।
और जित इसी का जो हमारा आएगा मेजरमेंट उसी की हमें लंबाई इसमें रख लेनी है। देखिए जैसे ये नौ आ रहा है ना, इसमें हमें तीन प्लस कर देना है। अब इसका तीन प्लस कर दिए तो कितना हो गया हमारा टोटल बारह। तो बस हमें ये बारह इंच पे ही हमारे ये पल्ले की लंबाई रख लेनी है। बस इसमें कुछ और जो है सीक्रेट नहीं है, बस एक यही सीक्रेट है। आप एक नंबर को याद कर लीजिए, आपको हर पल्ले की लंबाई में लेने में या नाप करने में कभी कोई दिक्कत नहीं होने वाली। और यही फार्मूला जो है हमारा कटोरी वाले ब्लाउज़ में भी हमें अपनाना है। जब हम कटोरी, छोटी वाली कटोरी ड्राफ्ट करते हैं तो इसी साइज़ से हमें पल्ले की लंबाई रखनी है। तो देखिए छत्तीस साइज़ के हिसाब से मैंने इसका हाफ़ करके आपको इसमें प्लस थ्री करके बता दिया कि आगे की पल्ले की लंबाई हमें इसमें टोटल बारह रखनी है। अब कई लोगों का क्वेश्चन होगा कि अगर हमारा जो है हम बत्तीस इंच का बना रहे हैं, चौंतीस इंच का बना रहे हैं, फोर्टी इंच का बना रहे हैं, तो उसमें हम ये पल्ले की लंबाई वो कितनी रखें। तो इसका भी सलूशन आज आपके लिए लेकर आई हूँ। ना आपका पल्ला कभी बड़ा होगा, ना आपका पल्ला कभी छोटा होगा, एकदम परफेक्ट फिटिंग का आएगा। और जब परफेक्ट फिटिंग का आएगा तो ब्लाउज़ एकदम बढ़िया शेप का बनेगा और बिल्कुल कहीं उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो सारे मेजरमेंट अगर आपको दिक्कत हो तो आप नोट करके रख लीजिए, जैसे मैंने देखिए इसमें नोट किया है। तो आपको कभी भी किसी भी साइज़ का ब्लाउज़ काटने में कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। बस आप एक बार इसको ध्यान से देखिए वीडियो को, और सारे जो मेजरमेंट मैं बता रही हूँ चाहे तो आप अपने नोट करके रख सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो देखिए अगर हमें बनाना है बत्तीस इंच का थर्टी साइज़ का ब्लाउज़ बनाना है तो उसका हमें हाफ़ ले लेना है। जो भी हमारा हाफ़ आ रहा है उसका हमें चौथाई भाग कर लेना है और चौथाई भाग में हमें प्लस थ्री कर देना है, यानी तीन इंच को हमें प्लस कर देना है और जो भी आ रहा है वो हमें लंबाई ले लेनी है। इसी तरीके से हमारा जो है देखिए बत्तीस साइज़ का है तो उसमें हमारा हाफ सोलह आ रहा है और उसका भी हमें हाफ कर लेना है और उसमें हमें प्लस तीन इंच करके जो भी लंबाई आ रही है वो लंबाई के हिसाब से हमें पल्ले की लंबाई रख लेनी है। ये पल्ले की जो हमारी आगे का पल्ला होता है। इसी के बाद देखिए मैंने इसमें लिखा है चौंतीस इंच का। चौंतीस इंच में भी हमारा जो भी मेजरमेंट आएगा मैंने लिखा हुआ है, आपको दिख भी रहा होगा, उसी के हिसाब से हमें चौथाई भाग में प्लस थ्री कर देना है। और देखिए छत्तीस इंच का मैंने आपको अभी बताया ही था कि उसका जो है अठारह आ रहा है आधा, और जो है हम चेस्ट साइज़ नौ पे लगाते हैं, चौथाई भाग नौ हो गया और उस नौ में हम प्लस थ्री कर देंगे तो हमारा जो है बारह इंच पे इस तरीके से लंबाई आ जाएगी। इसी तरीके से आप फोर्टी साइज़ में कर सकते हैं, जिस भी साइज़ का आप बना रहे हो उन सब में आपको बस यही फार्मूला अपनाना है कि उस ब्लाउज़ का चेस्ट का जो चौथाई भाग है उसमें हमें प्लस थ्री इंच कर देना है। और ये डॉट भी आपको ध्यान रखनी है कि डॉट भी हमें बहुत ज़्यादा लंबी नहीं लगानी है, आप तकरीबन तीन इंच तक की ही डॉट लगाइए या उससे कम ही लगाइए।
इस तरीके से आप cutting करेंगे तो आपका ब्लाउज़ कभी भी गड़बड़ नहीं होगा, ना कभी लंबा होगा, ना कभी छोटा होगा और आपकी जो कटोरी की शेप है वो भी एकदम परफेक्ट आएगी, चाहे आप डॉट वाला बना रहे हो या कटोरी वाला, दोनों ही ब्लाउज़ आपके एकदम परफेक्ट फिटिंग के बनेंगे। तो बस यही याद रखना है कि जो हमारा चेस्ट साइज़ है उसमें हमें प्लस थ्री कर देना है। तो प्लस थ्री आप अपने दिमाग में एकदम अच्छे से बैठा लीजिए अगर आप जो cutting stitching करते हैं। ब्लाउज़ में बस ये पल्ले की लंबाई जो भी हमें लेनी है वो हमारे चेस्ट के हिसाब से हमें प्लस थ्री करके ही लेनी है। तो वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, जल्दी से चैनल को कर लीजिए subscribe ऐसी ही प्यारी प्यारी वीडियो पाने के लिए। एंड मिलते हैं नेक्स्ट video में।